दोस्तों एक इंटरेस्टिंग न्यूज twitter की तरफ से निकल के आ रही है। आप लोग तो जानते हो कि twitter का जो डील था elon musk ने 44 बिलियन डॉलर में किया था। अब पिछले दिन खबर ये आई दोस्तों कि elon musk ने अब फाइनली मना कर दिया है एंड एक तरह से आप समझ सकते हैं कि यह डील कैंसिल हो चुका है, क्योंकि elon musk ने फेक अकाउंट कितने परसेंट twitter पर एग्जिस्ट करते हैं उसकी कुछ रिपोर्ट्स मांगी थी एंड twitter की तरफ से कुछ खास रिस्पॉन्स नहीं आया है, जिसकी वजह से यह बताया जा रहा है कि यह डील कैंसिल हुआ है। एंड आप लोग जानते हो कि इस डील कैंसिल होने की वजह से elon musk को तकरीबन $1 बिलियन का फाइन देना पड़ सकता है एंड अभी लीगल मैटर चल ही रहा है। एंड साथ में मैं आपको बता दूं कि पिछले दिन जैसे ही यह डील कैंसिल की न्यूज आई, twitter का जो शेयर था वो 5% से डाउन हो गया था एंड तकरीबन $36.81 के आसपास शेयर का प्राइस हो गया था। वहीं पर जो टेस्ला का शेयर था उसमें 2.5% की इंक्रीजमेंट देखने को मिली थी। तो पिछले एक दो मंथ से लगातार यह ड्रामा चल रहा था एंड उसके बाद elon musk ने जो twitter का डील था उसको होल्ड भी कर दिया था एंड पिछले दिन फाइनली रिफ्यूज कर दिया है। तो आप देखते हैं कि आगे क्या और भी खबर बाहर आती है। वैसे बहुत कुछ न्यूज आने वाली है अगले कुछ दिनों में, तो वो भी मैं रेगुलरली टेक न्यूज में कवर करता रहूंगा, सो don't worry. And इस टेक न्यूज को कितने लोगों ने देखा नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो हेलो एंड welcome back दोस्तों, हर रोज की तरह आज की भी टेक न्यूज काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है एंड आज भी मैं आपके लिए बढ़िया बढ़िया टेक न्यूज ढूंढ कर लाया हूं, तो वीडियो को जरूर से लास्ट तक वॉच करके जाना एंड साथ में अच्छा लगे तो एक लाइक करना मत भूलना। तो चलते हैं सीधा नेक्स्ट टेक न्यूज की ओर। दोस्तों अगली जो न्यूज है वो आसूस की तरफ से निकल के आ रही है। अभी कुछ दिन पहले आपने देखा कि ग्लोबल मार्केट साथ में इंडिया में आसूस ROG Phone 6 को लॉन्च किया गया। अब दोस्तों ऐसी खबर आ रही है कि asus zenfone 9 भी आपको बहुत जल्दी लॉन्च होते हुए दिखने वाला है एंड इसके रिगार्डिंग एक वीडियो सामने आई है जो कि लगभग 1 मिनट 2 सेकंड के आसपास है एंड उसमें काफी कुछ इंफॉर्मेशन asus zenfone 9 के स्पेसिफिकेशन के रिगार्डिंग आपको देखने को मिल रही है। एक तो इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि आपको पीछे की तरफ डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिल रहा होगा, जिसमें सोनी IMX766 sensor देखने को मिलने वाला है, साथ में गिम्बल सपोर्ट के साथ ये आएगा एंड साइड में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर आपको देखने को मिलेगा। साथ में जो इसका स्क्रीन है वो 5.9 इंच की FHD display आपको इसमें देखने को मिलेगी with 120 hertz refresh rate and साथ में प्रोसेसर के तौर पर इसमें आपको स्नैपड्रैगन 8 प्लस Gen 1 का चिपसेट देखने को मिल सकता है। तो वीडियो डेमोन्स्ट्रेशन में काफी कुछ डिटेल्स ऑलरेडी आपने देख लिया होगा एंड मैं वो वीडियो आपको दिखा भी दूंगा। एंड अभी तक फिलहाल लॉन्च डेट तो उस वीडियो में पता नहीं चल रहा है, तो हो सकता है कि अगले कुछ दिनों में आपको वो भी देखने को मिल जाए। तो बाकी जैसे ही इसकी लॉन्च डेट बाहर आती है उस पर भी आपको आगे अपडेट मिल जाएगी। वैसे नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि Asus ROG Phone 6 का जो प्राइस था उस प्राइस से कितने लोग सेटिस्फाइड हो। दोस्तों अगली जो न्यूज है वो nothing phone 1 के तरफ से निकल के आ रही है। पिछले न्यूज में मैंने आपको बताया कि जो nothing phone 1 है उसमें डुअल कैमरा सेटअप है, जिसका जो सेकेंडरी कैमरा है वो अल्ट्रा वाइड कैमरा सेंसर होने वाला है। एंड आप लोग जान रहे हो कि कंपनी इस फोन को हाइप बनाने के चक्कर में इसके जो भी स्पेसिफिकेशन है धीरे धीरे रिवील कर रही है, लेकिन फाइनली जो भी स्पेसिफिकेशन है वो अब पूरी तरीके से बाहर आ गए हैं। एंड वही इस न्यूज में मैं आपको अपडेट देने वाला हूं। एक तो जो प्राइमरी कैमरा सेंसर है वो 50 मेगापिक्सल का होने वाला है, जिसमें सोनी IMX766 sensor देखने को मिलेगा। एंड उसका जो एपर्चर लेंस है वो f1.8 का है। प्राइमरी कैमरा सेंसर के सपोर्ट में आपको OIS and EIS दोनों का सपोर्ट देखने को मिलेगा। एंड सबसे जो मेजर पॉइंट है दोस्तों वो ये है कि आपको बॉक्स में फोन के साथ कोई भी चार्जर देखने को नहीं मिलने वाला है, तो यह एक ड्रॉबैक हो सकता है, पता नहीं कंपनी ऐसा करती क्यों है। एंड जो भी कैमरा सैंपल्स है दोस्तों वो मैं आपको स्क्रीन पर शो करने वाला हूं। मैंने इसके फोटोज देखे हैं एंड काफी अच्छा फोटोज 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा सेंसर कैप्चर कर ले रहा है। वैसे आप फोटोज को देखकर मुझे नीचे कमेंट में बताना कि आपको इसका कैमरा सैंपल्स कैसा लगा। एंड जहां तक बात रही प्राइस की, तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि यह 30,000 के अंदर ही प्राइस रेंज में इंडिया में लॉन्च होगा। तो जो भी ऑफिशियल प्राइस होगी वो तो 12 को आपको पता चल ही जाएगा। वैसे नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि अगर बॉक्स में चार्जर नहीं आता है तो यह कंपनी की तरफ से एक ड्रॉबैक है कि नहीं, ये नीचे कमेंट में जरूर बताना। दोस्तों अगली जो न्यूज है वो मोटोरोला की तरफ से निकल के आ रही है। Motorola edge 30 series के दो फोन्स ऑलरेडी इंडिया में लॉन्च हो चुके हैं, Motorola Edge 30 Pro and Motorola Edge 30। अब इसका जो छोटा भाई है Motorola edge 30 Fusion, वो भी बहुत जल्दी आपको लॉन्च होते हुए दिखने वाला है, क्योंकि यह जो फोन है मल्टीपल सर्टिफिकेशन वेबसाइट पर स्पॉट भी किया गया है, like TDRA, WiFi Alliance, 3C certification, जहां पर इस फोन का मॉडल नंबर साथ में इसकी लिस्टिंग देखने को मिल रही है। एंड यह phone out of the box Android 12 पर भी आने वाला है। एंड साथ में मैं आपको बता दूं कि पिछले साल जब इसका previous version Motorola S20 Fusion launch हुआ था इंडिया में, तो तकरीबन 21,500 के प्राइस रेंज में लॉन्च किया गया था, जिसमें आपको डायमेंसिटी 800 का प्रोसेसर देखने को मिल रहा था। तो फिलहाल Motorola Edge 30 Fusion के रिगार्डिंग ज्यादा कुछ अपडेट नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि इसमें भी आपको डायमेंसिटी का ही प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है। एंड साथ में लिस्टिंग से यह भी पता लग रहा है कि इसमें आपको फास्ट चार्जर के तौर पर 65 वाट से ऊपर के ही फास्ट चार्जर देखने को मिलेंगे। एंड इस न्यूज को फिलहाल एज ए आप अभी लीक के तौर पर ही लेना, एंड आगे जो भी फर्दर अपडेट आएगी वो तो टेक न्यूज में मैं आपको अपडेट देता ही रहता हूँ। अगली जो न्यूज है वो 5G के रिगार्डिंग है एंड काफी इंटरेस्टिंग न्यूज है, तो इस न्यूज को आप जरूर से देख के जाना।
5G spectrum की नीलामी 26 जुलाई से होने वाली है, जिसमें वोडाफोन आइडिया, jio, airtel जैसे टेलीकॉम कंपनी हिस्सा ले रही है। साथ में adani group के चेयरमैन गौतम adani भी इस 5G spectrum की नीलामी में हिस्सा लेते हुए दिखने वाले हैं। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हो दोस्तों कि अभी तो फिलहाल तीन ही बड़ी कंपनी 5G spectrum के नीलामी में हिस्सा ले रही है। एंड हो सकता है कि आने वाले टाइम में adani group का भी एक टेलीकॉम कंपनी होते हुए आपको दिख जाए, क्योंकि जब 5G India में आएगा तो उसका डेटा का जो कॉस्ट होगा वो काफी ज्यादा होने वाला है। तो कंपटीशन मार्केट में बनी रहे, जिसकी वजह से adani group अपना टेलीकॉम कंपनी अगर स्टार्ट करती है एंड अगर वो डाटा का प्राइस कम रखती है तो काफी सब्सक्राइबर adani group का जो टेलीकॉम कंपनी होगा उससे भी जुड़ना चाहेगी। तो ये एक गुड न्यूज भी है। वैसे आप इस बारे में क्या सोचते हो नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता के जाना। एंड वैसे दोस्तों मैं आपको ये भी बता दूं कि 5G को आने में इंडिया में अभी काफी टाइम है एंड यह अगर स्टार्ट भी होता है तो 2024 के आसपास ही आपको इसका 5G network India में देखने को मिलेगा। तो फाइनली दोस्तों आज का हमारा टेक न्यूज यहीं पर समाप्त होता है। एंड आज की जितनी भी टेक न्यूज थी उसमें से कौन सा टेक न्यूज आपको सबसे ज्यादा पसंद आया नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। एंड साथ में अच्छा लगे तो एक लाइक करना मत भूलना। एंड जिन लोगों ने हमारा पिछले दिन का टेक न्यूज नहीं देखा तो मैं ऊपर आई बटन में दे दे रहा हूँ, आप उसको भी जाकर जरूर से वॉच कर सकते हो। साथ में जो लोग भी नए हो जो हमारे चैनल को रेगुलर विजिट करें तो किस बात की देरी भाई, चैनल को एकदम सब्सक्राइब मारो, साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना ताकि जैसे ही मैं वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। एंड यार रेगुलर मेहनत कर रहा हूँ, काफ़ी वीडियोस डाल रहा हूँ, तो भाई को सपोर्ट करो, जल्दी से 1000 सब्सक्राइब मेरे चैनल पर पूरा कराओ। एंड I hope कि आप लोग ऐसा जरूर करोगे। एंड साथ में आप लोग मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक और twitter पर भी फॉलो कर सकते हो, उन सब का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, नीचे अपना फीडबैक दिया करो कि आपको टेक न्यूज कैसी लग रही है एंड टेक न्यूज के अलावा और किस तरह की वीडियोज अच्छी लगती है, मैं वैसी वीडियोज बनाने की भी कोशिश करूंगा। एंड नहीं अच्छी लग रही है तो बेशक डिसलाइक मारो, इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो फिलहाल इस टेक न्यूज में इतना ही, मिलते हैं कल के टेक न्यूज में, तब तक के लिए stay safe and bye bye.